जिनको थायराइड की प्रॉब्लम है, थायराइड के लिए भी बहुत कारगर है। भारंगी की जड़ का पाउडर और उस जड़ में आप मिला लें एक एक ग्राम सौंठ पीपल और काली मिर्च, इसको त्रिकटु बोलते हैं, त्रिकुटा चूर्ण तीन ग्राम और भारंगी का चूर्ण तीन ग्राम, लगभग पाँच या छः ग्राम चूर्ण यदि प्रातः सायं गर्म पानी से आप ले लेते हैं तो इससे आपका थायराइड की बीमारी में बहुत लाभ होता है, बहुत ही गुणकारी है। हाँ, थायराइड की यदि कोई मेडिसिन आप ले रहे हो तुरंत दवाई बंद न करें, इसका थोड़ा ध्यान रखें। कभी-कभी हम अति उत्साह में आकर के कभी ऐसी गलती कर जाते हैं कि जिसका परिणाम फिर हमें बड़ा कष्टप्रद हो जाता है। ज़्यादा थायराइड की प्रॉब्लम है तो बहुत जल्दी मत मचाइए। देखिए, अमृत आपको मिल गया, बहुत अच्छी बात है, अमृत मिल जाए तब भी हजम करने की क्षमता भी तो चाहिए ना, तो थोड़ा सा समय की प्रतीक्षा करिए। थायराइड की बीमारी हमेशा जड़ से ख़त्म हो सकती है, हमेशा के लिए। धैर्य रखिए, घबराइए नहीं, परेशान मत होइए। आप प्राणायाम रेगुलर करिए। प्राणायाम करते हुए त्रिकुटा और इसको ले लें। और मोटापा ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो हमारे यहाँ है, आप जानते हैं मेदोहर वटी, मेदोहर वटी दो दो गोली आप सुबह शाम खाइए, अपने सेवा केंद्र से लाइए, बहुत सहयोग मिलेगा। हालांकि औषधि आलसियों के लिए है, पर यदि किसी कारण से आ गई है बीमारी तो हम बीमार रहें, ये कोई बुद्धिमत्ता नहीं है। शास्त्रों में तो ऐसा कहा गया कि कभी भी रोग और शत्रु को आपको कभी भी सामान्य नहीं समझना चाहिए, उनके लिए कभी भी आपको असावधान नहीं होना चाहिए। तो बीमारी कभी भी भयानक हो सकती है। हालांकि हमारी सांस्कृतिक जो उदात्तता तो ये बताती है हमें कि निंदन्तु निधि निपुणा यदि वस्तुवन्तु लक्ष्मी समाविशतु गच्छतु वा यथेष्टम, कि यदि निंदा करें या स्तुति दुनिया, अपमान करें या मान दें, निश्चित रूप से चाहे कोई शत्रुता करे चाहे मित्रता करे, जो साधक और संत लोग होते हैं वो अपने कार्य में निरंतर लगे रहते हैं। ये तो प्राचीन काल की रीत है। जब ऋषि लोग यज्ञ करते थे तो राक्षस लोग हड्डियां और मांस डाला करते थे। तो ये एक यज्ञ है, मिशन है, जो संत महात्मा लोग जो हमारी संस्कृति को और आध्यात्म को जो जन जन तक पहुंचाने में जो इच्छुक लोग हैं वो लगे हुए हैं, तो दूसरे राक्षस प्रवृत्ति के लोग हैं उस यज्ञ रूपी उस सेवा कर्म को विघ्न देने के लिए बहुत तरह के विविध प्रयत्न करते हैं। वही उनका मांस और हाड़ है, वो डालते रहेंगे, आप अपना कार्य करते रहिए। ये तो हुई संत लोगों की प्रवृत्ति और संत पुरुषों की उनके अंतःकरण की बात। पर सामान्य लोगों को तो होता ही है, मान अपमान पर लोग जीते हैं, कहते हैं जी मान है तो सब कुछ है, नहीं है तो फिर क्या बचा। तो वहाँ पर भी मैं एक बात कहता हूँ कि हमें प्रयत्न करना चाहिए कि इन चीज़ों से हम बहुत विचलित न हो, मान अपमान में हम अपने आप को ज़्यादा जो है समय को ज़्यादा ख़राब ना करें। आप धीरे धीरे आप इसका प्रयोग शुरू कर दें। जो दूसरी दवाइयाँ ले रहे हों वो धीरे धीरे अपने आप जब बीमारी ठीक हो जाएगी तो लेने की ज़रूरत नहीं है। मान लीजिए आपको अस्थमा है, श्वास की बीमारी है, परेशानी है, तो आपको इन्हेलर लेना पड़ रहा है, दूसरी गोलियां कैप्सूल खानी पड़ रही है, और यदि आपको आराम से बिना इन्हेलर के लिए, बिना ऑक्सीजन के लिए आप आराम से चल पाएंगे तो आप क्यों लेंगे? तो आप आराम होने दीजिए, अपने आप को नियमित और संयमित बनाइए। आपको अस्थमा की बीमारी है, आप भृंगराज के पंचांग को और सौंठ मिला दीजिए और काढ़ा बना के पीजिए। हालांकि हमारे यहाँ है श्वासारिक क्वाथ, उसका आप प्रयोग कर सकते हैं, बहुत ही गुणकारी है श्वास के लिए। ये भारंगी मिल जाए तो ये अपने आप में ही बहुत गुणकारी है, बहुत ही बहुत ही अच्छा प्रयोग है ये।